आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल सुद्सरावन महा की किष्ण पक्ष की प्रतिपातिती आराम भो जाएगी नक्षतर आज मूल रहने वाले दिन के 11 बचकर 20 मेर तक तदुपान पूर्वासरा नक्षतर आराम भो जाएगा वरत्योहर में आज असनान दान वरत की पूर्निमा है साथी गुरु पूर्निमा आज है बित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विष्थार जानना है एक-एक मौर्तो गयम जानना है तो डिस्किप्शन में आज के धर्म शिक्ष्छा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विष्थार पूर्वक जान सकते हैं एक- का नुसार तो वीडियो में हमारे साथ अंतक बैने रही है ताकि आपको संपून रासिवल की जानकाड़ी हो पाए रासिवल का वीडियो पसंदा जानकाड़ी अच्छी लगे तो से लाइक करें साथ ही कमेंट बोक्स में जे माता दी जो लिखें मैं तो आज के 12 रासिवल आज के रासिवल में जानेंगे तो आज ये बात करेंगे पाली रासि मेस रासिवल में जिसके फ्लसरुप आज आपकी काम की अधिकता रहेगी ज्यादा जूट बोलने से आपको बचना चाहिए इससे आपको कुछ नुकसान हो सकता है आज के दिन किया गया निवेस आपके भाउकता और कामकता के अधिकता रहेगी आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा मानसिक संतुलन भी बना कर रखें काम और घरबालों का दवाव आज आपको थोड़ा घुस्यल बना सकता है आज के दिन यात्रा मुनरंजन और लोगों से मिलना जुलनापका होत विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है विद्यार्थी अधियन्द में अच्छा परदर्शन कर सकेंगे तो महनित में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल न रखें स्वास्त की बात के तो आज आपको पेट से समन्दी दिक्कत का सामना करना पर सकता है आज आपके माता का स्वास्त भी विगर सकता है तो अपने माता के स्वास्त पर आपको ध्यान देने की जरूरत है प्रेम समन्द की बात के जीवन साथी से अच्छे समन्द बनाने की कोशि करें इससे आपके समझत बहतर होंगे आज के दिन अदरक अपने खात्र पतात में सामील करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सफेदरंग लकी मर रहने वाले साथ बात करेंगे वरिसरासी की वरिसरासी में चंदरमा आठमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज बेकार के सोच में आपका समय और उर्जा बरबाद हो सकता है तो इसका ध्यान रखें बलकि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो इसका फाय आपको कही न कही मिलेगा भागीदारी वाले वैवसराओं में निवेस करने से बिलकुल बचें आज किसी प्रकार का जो खीम नाले जो खीम नले से भी बचें आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है कुछ जातकों के लिए आज की गई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वारा किये के कारिस से आपको यस किर्ती और लाव की प्राप्ती भी होगी परिवार में सोहात्य पूर्ण वातावरन बना रहेगा नोकरी और काम धंदे की जगह सहीयोग्यों का सहीयोग भी आपको मिलेगा खर्च में आपकी बढ़ोतरी हो सकती है आज दोग आपकी वह परसंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे व्यापार और धन की बात के तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते हुए खर्च पे नियंतन जोड़ रखें ये आपके व्यापार को प्रभा से हानी हो सकती है आज आपके स्वास्थ में थोड़े उतार चरहाओ भी आ सकते हैं तो अपने स्वास्थे पर आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज की दिन थोड़े उतार चरहाओ आ सकते हैं जीवन साथी से हलकी नोग प्रवल धनलाप के भी योग बन रहें आपके व्यापार में विर्धी होगी कारी छेतर में आपके काम काज की सराहना भी होगी जल्दबाजी में फैसले ना करें इससे जीवन में आपको पस्ताना पर सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहने वाला है फोन और सोचल मीडिया में अपना समय ब्रबादना करें मेनद करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्त की बात करें आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है अपने जीवन साथी के स्वास्ती का भी आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम समंद की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम परसंवों के लिए अनकूल रहने वाला हैं, आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं, इससे आपके प्रेम समन सुद्रे ढोंगे, आज के लिए ब्राउन राइस याने की पक्का चावल खाएंग तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चम की लिए रंग, लखी नमर रहने वाला है पांच, बात केंगे अब करकरासी की, करकरासी में चंद्रमा छठे स्थान में वीराजित हैं, जिसके फ्रसुप आज आपके उदार सुभाओ क गलत फाइदा उठाया जा सकता है, तो सचेत रहें, आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे, आज आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है, तो अपने फिजुल खर्चों पे नियनतन जोर रखें, मिठी वानी वाले वानी पर अपने सयम भी रखें, वरना आ सब्ढ़राई से जानने की कोजिस करें, कोई भी कतम उठाने से पहले विशेश सके की सलाह जोड लें, तभी कहीं नीवेस करें, वेड्यार्थी की बातकर, वेड्यार्थियों के लिए आज की दिन सामानने रहने वाले हैं, आज की दिन सोसल मीडिया में ज़्यादा समय ब पर बाद ना करें अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दे। सिंगरासीम चंदर्मा पांचमे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको अपने जीमेदारियों को समझने की आवेश सकता है। उसका प्रभाव आपको वैबसाइक छेतर में भी देखने को मिल सकता है। ज्यादा लाव के लिए आपको अपने कारी प्रनाली में सुधार करने की आवेश सकता है। कुछ राजगिये सहयोग मिलने की संभावना भी बन रही है। संतान के साथ मदभेद हो सकते हैं। आज कोई भी महतपूर निरने सोच समझ कर ही लें। किसी आध्यात्मिक गुरू या ज्यानी पुरुस की सलाह से ही लें। वयापारो धन की बातकित अगर आज के दिन कोई नई वयापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाड़ी समय में उसका लाव भी आपको मिलेगा। आपके वयापार इक प्रतितंदी आज सांत रहेंगे। विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामानने रहने वाला है मेनद करें सफलता की प्राप्ति आपको जरूर होगी स्वास्त की बात के आज आपका ठकान और अलत से कानभ़ों करेंगे वेस्त दिन्चरिया होने के बाब जूद आपका स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम समन्द की बात के तो विवाहित जातकों को गरियास्त सुख मिलेगा आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति भी होगी आज के इन ब्राउन राइस यानी की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुला वी रंग लकी नमर रहने वाले पांच बात केंगे अब कन्यारासी की कन्यारासी में चद्रमा चोथे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपके घर तथा कार्यस्थल में बेहतर वातर रहने से आपको काफी परसनता होगी बित्रों या परिवार के सदस्यों के साथ मोज मस्ती भरियातर आपको सुकून दे सकती है आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं साथ ही लोग आपको समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहीयों की भी आपसे नाराज हो सकते हैं नोकरी करने वाली जातकों के लिए आज कि दिन अच्छा रहने वाल हैं उच्छ पताधिकारी आपके कारी की सरह न कर सकते हैं सरकारी कारीयों साथ आपको सफलता मिलेगी अपनों से मनमटाओ होने की संभावना भी बन रही है तो उन से अच्छे समन्द बना के रखना चाहिए आपको व्यापार और धन की बात करें तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रियाज सफल रहेंगे नोकरी करने वाली जातकों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है व्यापारी वर्ग आज थोरा समल कर रहें स्वास्ति की बात कर स्वास्ति के दिश्टि से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाल है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समन्द की बात कर आज का दिन आपके प्रेम समन्दों में थोरी खटा सत्पन न हो सकती है जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद वरकर सामने आ सकते हैं तो मतभेदों से बिलकुल बज़ेए आपको अपने प्रेम समद्धों के परती सचेत होना चाहिए हो सकता आपका जीवन साथी आज आपके लिए प्रयाप्त समय ना निकाल पाए तो उन्हें समझने का प्रयास भी करें आज के दिन जव या जव से बने ही ज़िया खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुन्हरारंग लखी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे तुलाडासी की तुलाडासीम चंद्रमा तीसे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाल है आज आपको मान समान मिलेगा साथ ही आपको यस किर्थी और लाभ की प्राप्ती भी होगी बुजुरकों और मित्रों के साथ आपका दिन आनेंद में बीतेगा साथ ही पत्मी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा किसी प्रिये व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है कारे स्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभ की प्राप्ती भी होगी कीमती वस्तों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भैबना रह सकता है आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है व्यापार और धन की बातके आज व्यापार धन की दिश्टी से आपके लिए च्छा दिन रहने वाल है आज रोजगार के लिए किया गया प्रयास आपका सफल रहेगा विद्यार्थी की बातके विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान ने रहने वाल है मेनत करें सफलता की प्राप्ती आपको होगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के देश्टी से आज की आपके लिए बहुत अच्छा नहीं खा जा सकता है बुज़र्व जातकों को पुरानी विवानियों से कष्ट भी हो सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान जूर रखें प्रेम समंद की बात करें आज पती पत्नी के बीच प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा संबंधों में मधुरता भी बनी रहेगी अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा समय विद्दाएं अपने प्रेम समन्द के लिए अच्छा भी रहेगा आज के लिए अंकूरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा क्रीम कलर और लकी निमर रहने वाला पांच बात करेंगे विश्ची क्रासी की विश्चिक रासिम चंदरमा दूसरी अस्थान में आज विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आप कोट कचारी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा मन में किसी परकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है वानी और व्यवहार में सयम रखना आवैसेक है आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं आज किने अपने खर्चों पर नियंतन रखें आज आपके खर्चे बढ़ सकते हैं कुछ जातकों को लंबा सफ़रते करना पर सकता है जो काफी भागद और भावी रहेगा लेकिन साथी आपके लिए यह यात्रा फायदेमंद भी रह सकती है व्यापार और धन की बात के तनोकरी और व्यापार से जोज़ा तक आपने ओफिस या व्यापार से समन्दित लोगों से मिलजूर कर रहे हैं समझ और धहरी से काम करें साथी कारे स्थल पर साथभानी परतें आज के इन जल्दबाजी में निवेश तो बिलकुल भी ना करें अगर आपको कहीं निवेश करना भी हो तो सोस समझ कर ही करें अनभवी लोगों की सलाह से करें वरना आपको नुकसान हो सकता है विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामाने रहने वाला है आज के इन सोसल मीडिया में अपना समय बरबाद ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बातकर तो आज के दिन आपके स्वास्त में थोड़े उतार चरहाओ आ सकते हैं स्वास्त थोड़ा खराब भी रह सकता है तो अपने स्वास्ते पर ध्यान रखने की आवेश सकता है प्रेम समन्द की बात के तो आज के दिन आपके विवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामान जस्याप कब बना रहेगा आज किन बादाम खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाइट ये लोकरर लकी नमर नौ रहेगा बात केंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा आज पर्थम स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज के दिन आपको कहीं से सुब समाचार की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा पीतेगा किसी से कुछ उपाहर की प्राप्ती भी हो सकती है लेकिन सचेत रहें आजनासिप अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी साधान रहने की आपको जरूरत है बाहर गुमने की योजना बन सकती है तथा स्वाधिष्ट भोजन करने का आवसर भी प्राप्त होगा आज किन आपके लिए कई तरह से फायदे मन सावित हो सकता है क्योंकि ऐसा लगता है कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी और हर काम में आपको सफलता मिलने की संभावना बन रही है व्यापार और धन की बात करें जो अतक में नोकरी करते हैं वे अपना कारे अच्छे तरीके से करें क्योंकि आज आपके बॉस की नजर आप पर ही है वे इसे भी अपने कारे को इमानदारी पूरवकी करना चाहिए जो अतक व्यापार करते हैं जिनने निवेस करना है वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेस करें तब ही आपको आर्थिक लाब हो सकता है विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं तो महनित में कोई कमें ना रखें स्वास्ति की बात करत आज के दिन आपके स्वास्ति के लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समन्द की बात करत आज के दिन आपके जीवन साथी को भादनत्मक तोरपर ब्लैक मेल कर सकते हैं इससे आपको बचना चाहिए इससे आपके रिष्टे खराब हो सकता है आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनावे भी आज नुग जोंक का करन बन सकता है आज के ब्राउन राइस यानि की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग नीलारंग लखी नमर तीन रहने वाला है बात काएंगे मकर रासी की मकर रासी मचंतरमा बारा हुए स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आगर आज का दिन आप खुस नुमा बनाना चाहते हैं तो आपको मानसिक तनाव और जंजटों से बच कर रहना साहिए कुछ दिनों से आपका व्यक्ति का जीवनी आपके ध्यान का केंदर है लेकिन आज आप समाजिक कारियों पर भी ज्यादा ध्यान दे सकते हैं और हर जोड़त्मन व्यक्ति की मद्द करने के कोशिस कर सकते हैं जातक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके विग्रेफे कारी भी बनेंगे आर्थी की उन्नाओं के करन आपके कई परेसानिया कम होगी परिवार में स्रांति और आनंद का महुल बन सकता है व्यापारो धन की बातकर नोकरी या व्यविशाय जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सहयोगियों का सहयोग आपको प्राप्थ होगा ज उन्हें सफलता की प्राप्ते भी जरूर होगी स्वास्थ की बात के तो स्वास्थ के देश्टी से आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्थ पर ध्यान देने की आवे सकता है आपको प्रेम समन्द की बात के तो आज आपको अपने जीवन का सामना करना पर सकता है विवाही योग जात्कों के लिए आज का दिण उपयुक्तळ रहने वाला है आज के दिण दूद्य है दूद्द से बने में चीब क्लिए खाएँंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए या तरपे आप जा सकते हैं, अगर कोई पारिवारिक उल्जन है, तो उसे सुल जाने का यह एक अच्छा समय है। आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिष्टे नाते के उल्जनों को सुल जाने में भी कामियाब रहेंगे। लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ कर बोलें किसी प्रेमी जोनों को मिलवाने में भी आप मदद कर सकते हैं। व्यापार उधन की बात के इंद्वित्य मामलाव पर ध्यान दने की आविश सकता है। आज किया गया निवेस आपके लिए काफी फाइदय मन साबित होने वाला है। लेकिन निवेस आपको सोच समझ कर ही करना चाहिए। आपको अपने भागिदारों यानि की पार्टनर्स के वीरोध का भी सामना करना पर सकता है। विद्यार्थी की बात कर साहित लेखन और कला के छेतर से जूरे हुए विद्यार्थियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है। सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है। स्वास्ता की बात कर स्वास्ता के दिश्टी से आज किन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। लेकिन आपको अपने संतान के स्वास्ता की जिनता रह सकती है। तो अपने संतान के स्वास्ता का ध्यान रखें। प्रेम समंद्ध की बात के प्रेम समंद्धों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथे के जीवन में आपके कितनी जरुरत है आज के नीमबु अपने खादे पतात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा मी नासीम चंद्रमा दसमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आज आप थोरे भावग भी हो सकते हैं किसी की बाते आपको ठेस पहुँचा सकती है तो ज़्यादा भावनाव में नाव हैं वरना आपके ठेस पहुँच सकता है कुछ जातकों के पैसे दूसरों पर खर्च हो सकते हैं जिससे घहलू जीवन में कुछ तनाहों का सामना प्याब को करना पर सकता है आपके जो भी प्रियेजन है वियापके भरोसे और वादे की जोरत का महसूस करेंगे व्यापार अधन की बात के तो जो आतक नोकरिक करते हैं उन्हें आज ओफिस में अच्छा माहौल मिलेगा कामकाच के अस्तर में भी सुधार होगा व्यापार से समन्दित आपको कहीं यात्रा पिजात जाना पर सकता है और यह आपके लिए लाबदाएक भी सिध्ध होगा तो यात्रा के मोके को हाथ से न निंद में और नियमित्ता रहेगी जिससे आपका स्वास्त था डगम होगा सकता है अगर इससे बच कर रहेंगे तो आपका स्वास्त ठीक रहेगा प्रेम समन्द की बात करें तो प्रेम समन्दों के लिए आज के अच्छा रहने वाल है आपका प्यार और आपका जीवन आज का असुबसमय यानि की गुले काल रहने वाला है दिन के दो बुबच कर नौम नोट से लेकर दिनके तीन बच कर ूबच कर चौवण मिर्ट तक इस समय में को भी नया कारी आणिउन गर तहां के उसमें आपको फ़लता है लगेगी तो आपके कारियाज बनेंगे तो में तो ये दुधाज का संपून रासी फल कल के संपून रासी फल के लिए जूरे रहे हैं धर्मसिक्छा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्छा जे मत दिन